मेरे गैन ब्रेडर में एक स्टॉन सी उसके रहते मुझे बहुत डर लगता था ऑप्रेशन कराने के लिए इसलिए मैंने कई होस्पिटलों का आड़ा हैगा वो दोरा किया बखबख डक्टरों से सिला लेई बाद में मुझे ऑनलाइन और मेरे किसे रेलेटिव के जरिये जो स अपनाया वो मुझे बहुत ही वद्या लगा और मैंने सोचा कि जो अपरेट कराना है वो जहीं से कराना है इस अपरेशन में बहुत माइनर जे स्टिचल्स गरह लगते हैं हेलो मेरा नाम अशो कुमार है मैं जिस्टिक होशी आरपर से बिलोंग करता हूं मेरे ग्रेंड ब्रेडर में एक स्टॉन सी उसके रहते मुझे बहुत डर लगता था अपरेशन कराने के लिए और डक्टरों जो मुझे बताया था बाख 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 होस्ट्रों में चेक कर तो उन्हें बताया कि इसका उपरेट होना ही होना है पर मैं उपरेट कराने से बहुत डरता था इसलिए मैंने कई होस्पिटलों का आड़ा हैगा वो दोरा किया बखबख डक्टरों से सिला लए बाद में मुझे ऑनलाइन और मेरे किसे रेलेटिव के जरिये इस होस्पिट होस्पिटल है जिलंदर में पढ़ता है इसके बारे में पता लगा जै होस्पिटल और धहां का स्टाफ और डक्टर साव का जो रवेए था जो उन्हों होने मुझे स्कारत्मक सोच दी जो मेरे उन्होंने रवैया अपनाया वो मुझे बहुत ही वद्या लगा और मैंने सोचा कि जो अप्रेट कराना है वो जहीं से कराना है और मैंने जब जहां से मिनी लैब से अप्रेशन कराया बहुत बदिया अप्रेशन हुआ और इस अप्रेशन में बहुत माइनर जे स्टीचस गरा लगते हैं कोई डरने की बात नहीं होती बहुत बदिया अप्रे सब्सक्राइब है कि यो आपने पेश्चन अन्ना अग्गे तो भी दें अप्रिशन कर दे रहांगे ते मैं जो भी कोई मेरे रेलेटर्व है जा मेरे कोई मेरे जानकार विछ होएगा मैं यही सुझाशन करांगा कि वह इस हो स्पिटल बीच आन ते आपना एड़ा है आप प् हुआ है